पेरिस में पैलेस ऑफ़ डिस्कवरी के अंदर घूमने वाला एक बड़ा टेबल है जहाँ आप बैठकर प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि टर्न टेबल के बीचों बीच आप पानी रखकर उसमें लिक्विड नाइट्रोजन डाल सकते हैं। ये एक प्रकार का कोहरा पैदा करता है जो पानी की नन्ही बूंदों से बना हुआ है। ये बीच से बाहर की ओर फैलता है, लेकिन आप जितना बाहर जाते हैं, इस टर्न टेबल की वास्तविक लीनियर स्पीड बढ़ती जाती है और ये वेपर्स पीछे छूटते जाते हैं। इस तरह से एक भंवर बन जाता है जो कुछ हद तक हैरिकेन तूफ़ान की तरह दिखता है। और ये समानता केवल संयोग की बात नहीं है, पृथ्वी आखिरकार एक विशाल टर्न टेबल ही तो है और मौसम इसी वजह से बदलते हैं। जब आप फिजिक्स का अध्ययन एक घूमती हुई फ्रेम के संदर्भ में करते हैं या केवल घूमते हुए निकायों के, तो आपको कुछ रहस्यमयी और प्रतिवादी तथ्य देखने को मिलते हैं। इसीलिए मैं इस वीडियो को चार क्रांतिकारी पहेलियों पर समर्पित कर रहा हूँ। नंबर एक, यहाँ मेरे पास एक रैंप है जिसे ढलान कह सकते हैं और आपको बता दूँ मैं कि मैं कोई मज़ाक नहीं कर रहा हूँ। मैं इस टेप के रोल को लुढ़कने देता हूँ, ये नीचे जाते जाते तेज हो जाता है और अब मेरे पास है एक रहस्यमय सिलेंडर और मैं इसे रैंप पर रखने जा रहा हूँ। हम देखेंगे कि ये लुढ़कता है, फिर रुक जाता है और फिर ये लुढ़कता है और ये फिर से रुक जाता है। तो मेरा आपसे सवाल है कि इस मिस्ट्री सिलेंडर में क्या है? आखिर ये क्या चीज़ है? नंबर दो, एक साइकिल लेकर किसी को इसे पकड़ने के लिए कहिए ताकि ये गिरे नहीं या फिर किसी चीज़ से इसे टिका दीजिए। फिर एक डोरी लीजिए और नीचे वाले पेडल पर बाँध दीजिए। अब मैं इस डोरी को सीधे पकड़कर पीछे की ओर खींचूँगा और मैं चाहूँगा कि आप अनुमान लगाएँ कि ये बाइक आखिर क्या करेगी। क्या ये पीछे आएगी, आगे बढ़ेगी या वहीं पर स्थिर रहेगी ये बाइक?
मेरा इंट्यूशन तो कहता है कि ये आगे जाएगी। मुझे लगता है कि ये हिलेगी ही नहीं, यदि आप एक स्थिर पोजीशन से पेडल को पीछे खींचेंगे। जब आप इसे पीछे खींच रहे होंगे, उस समय पेडल पहिए को घुमाकर आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा होगा, इसलिए शायद ये चले ही ना। चीज़ें आगे बढ़ने वाली हैं। मेरे हिसाब से आगे जाएगी।
पक्का ना?
हाँ, बिल्कुल।
ठीक है। तीन, दो, एक, नंबर तीन। मैं चाहता हूँ कि आप इस ट्रैक पर दो लैप्स दौड़ने के बारे में सोचें। अब पहले लैप के दौरान आप जितना चाहे धीरे चल सकते हैं, उस स्पीड को हम v1 कहेंगे, लेकिन दूसरे लैप में मैं चाहूँगा कि आप तेज दौड़ें कुछ इस तरह जिससे दोनों लैप्स की औसत गति को यदि जोड़ा जाए तो वो स्पीड v1 से दोगुनी हो जाए, मतलब कि पहले लैप से डबल। तो आपके लिए सवाल यह है कि दूसरे लैप में आप कितनी स्पीड से दौड़ें जिससे आपकी औसत स्पीड v1 से दोगुनी हो जाए। नंबर चार, जब भी कोई ट्रेन चल रही होती है, चाहे धीरे धीरे या बहुत तेज, तो ट्रेन का एक हिस्सा ज़मीन के संबंध में पीछे की ओर चलता है, मतलब ट्रेन के संदर्भ में पीछे नहीं, बल्कि ज़मीन के संदर्भ में पीछे, और ज़रूरी नहीं कि वो इतना धीरे चले जितना यदि आप पीछे दौड़ने लग जाएँ तो आप ज़मीन के संदर्भ में पीछे जा रहे हो। ये किसी भी स्पीड पर हो सकता है। किसी भी नॉर्मल ट्रेन में एक ऐसा हिस्सा होता है जो ज़मीन के संदर्भ में पीछे चलता है। मेरा सवाल आपसे ये है कि वो हिस्सा कौन सा है? अब आपके लिए ये चार Paheliyan हैं जिसके जवाब के तौर पर आप मेरे लिए एक वीडियो बना सकते हैं जिसमें आप मुझे इनका समाधान बताएँ, या आप बस नीचे कमेंट्स में अपना जवाब हमें दे सकते हैं और उन पर एक दो तीन चार संख्या डाल दें, जिससे कि हमें ये पता चल जाए कि ये जवाब किस पहेली का है, और अगले सप्ताह मैं यहाँ उन सभी जवाबों को पोस्ट करूँगा।